हेलो फ्रेंड्स, आज हम piano playing की एक प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे। कभी-कभी स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर मैं Piano बजाते बजाते ब्लैक आउट हो जाता हूँ, या बोलते हैं कि मैं ब्लैंक हो जाता हूँ। ये क्या है, ये क्यों होता है और इससे कैसे बाहर निकलें, इसका निदान क्या है, इसका उपाय क्या है ठीक होने का, आज इस पे थोड़ी चर्चा करेंगे। क्या होता है, स्टूडेंट बोलेंगे कि सर मैं Piano प्ले करते करते ब्लैंक हो जाता हूँ, मुझे समझ में नहीं आता कि अब क्या बजाना है आगे, रुक जाता हूँ, कुछ प्ले हो रहा है जैसे एकदम करके रुक जाएंगे, और फिर नोटेशन भी उनके सामने रखी है और वो ऐसे हो जाते हैं। अब क्या, दिमाग काम करना बंद हो जाता है। ठीक है, पहली चीज़ हमें इसमें कुछ बातें समझनी पड़ेंगी। जो सबसे पहली चीज़ है कि ये समस्या ज़्यादातर नोटेशन प्लेयर्स को आती है जो स्टाफ नोटेशन प्ले करते हैं, पहली चीज़। या किसी और फॉर्म में म्यूज़िक को बहुत ज़्यादा लिख के जब प्ले कर रहे हैं, रिटर्न म्यूज़िक जब भी प्ले कर रहे हैं, तब ये समस्या ज़्यादा आती है, ऐसा मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखा है। तो हमने देखा कि क्या होता है, बीच में एकदम से रुक जाते हैं। आप नोटेशन प्ले कर रहे हैं, करते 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 आप रुक गए, अब क्या करें समझ में नहीं आता। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि जो आपकी जो म्यूज़िक शीट है इसमें आपको दो चीज़ों को अच्छे से समझना है। एक तो नोटेशन जब भी प्ले करें तो मेमोरी से याद करके भी उसको बजाएं, प्लस रीड करके भी बजाएं। ये कॉन्सेप्ट कई लोगों को क्लियर नहीं होता। कुछ लोग समझते हैं कि खाली रीड करके ही बजाना है, और कुछ लोग समझते हैं कि खाली मेमोराइज करके ही बजाना है, याद करके ही बजाना है। ऐसा नहीं है। मेमोरी और साइट रीडिंग दो पिलर हैं आपकी प्लेइंग के, आपको दोनों पे ही एक साथ स्टैंड होना है। स्टाफ नोटेशन प्ले करते करते एक ही पीस को बार बार बजाते बजाते आपको वो ऑटोमेटिकली याद हो जाता है। मान लीजिए आपने प्ले किया, आपको याद हो गया, फिर भी आप उसको अपने सामने रखेंगे लाइक अ मैप।
हमें यहाँ से वहाँ तक का रास्ता पता होता है, लेकिन फिर भी हम गूगल मैप लगाते हैं। क्यों? थोड़ी सिक्योरिटी के लिए कि कहाँ ट्रैफिक है, कहाँ पे क्या है, थोड़ा पता चल जाए। ऐसे ही ये जो नोट्स हैं, शुरू शुरू में ये एक पेज का होता है, फिर दो पेज का, फिर दस, पाँच, पंद्रह पेज का भी हो जाता है। तो ये पूरा आपको पीस याद करने के बाद भी एज अ मैप आपको अपने सामने रखना चाहिए और उसको आपको फॉलो करते रहना चाहिए, भले ही आपको याद हो गया है पीस। ठीक है, तो आप एक ये पहला पॉइंट इसका समझेंगे कि गूगल मैप की तरह इस पीस को आपको फॉलो करना है, भले ही आपको याद हो गया है। फॉर एग्जांपल आप प्ले कर रहे हैं और अगर मान लीजिए कोई आपसे पूछते हैं कि एकदम से रोक के कि अभी आप कौन सी बार में हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि अभी मैं ये बार में हूँ। अभी मैं प्ले करते करते आपसे पूछा कहाँ बजा रहे हो, तो आपको पता पता होना चाहिए मैं यहाँ बजा रहा हूँ। उससे क्या होगा, जैसे ही आपका ब्लैक आउट होता है, एटलीस्ट आपको ये पता होगा मैं कहाँ हूँ, अब मुझे यहाँ से शुरू करना है। थोड़ा ठीक होगा, हुआ और बिल्कुल रुक गए और छोड़ दिया बजाना, उससे बेटर कि आपको पता है कहाँ है, वहाँ से बजाना आपने शुरू किया। तो मैप की तरह फॉलो करना है, एकदम उसको भुला के खाली मेमोरी से नहीं बजाना है। ठीक है, अगला पॉइंट है, आपको पता होना चाहिए कि कौन सी बार में क्या लिखा हुआ है, specially the left hand. For example, अगर मैं अचानक आपसे पूछता हूं कि ये वाली बार में लेफ्ट हैंड का कौन सा कॉर्ड लिखा हुआ है, कौन सा कॉर्ड है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये ई ई फ्लैट लिखा है, जी माइनर लिखा है, जी माइनर सिक्स लिखा है या सी माइनर लिखा है। सडनली अगर मैं आपसे पूछूं भाई यहाँ पे क्या लिखा है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये सी माइनर लिखा हुआ है, ये ए डिमिनिश लिखा हुआ है। ठीक है, तो उसके लिए जब आप प्रिपेयर करें, जब आप रीडिंग करके उसको पढ़ रहे हैं, तो ऐसे पढ़ें कि वो, ये मैं खास तौर पे लेफ्ट हैंड के लिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि राइट हैंड में सब लोग ट्रेबल क्लेफ पढ़ के थोड़ा सा इजी भी होता है, सिंगल सिंगल लाइन होती है, तो ट्रेबल क्लेफ पढ़ के उनको पता चल जाता है C E B flat D A ऐसे लिखा हुआ है। लेकिन लेफ्ट में कभी-कभी ज़्यादा नोट्स होते हैं, तो लेफ्ट हैंड के नोट्स को जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तब थोड़ा सा उसको ऐसे करें कि जब भी आप सडनली उस कॉर्ड को देखें तो आपको पता चले कम से कम कि ये कौन सा कॉर्ड है। तो दूसरे शब्दों में हम ऐसे भी कह सकते हैं कि लेफ्ट हैंड के जो नोट्स हैं उसमें कुछ ना कुछ कॉर्ड्स का लिंक आपको ढूंढना चाहिए कि यहाँ पे इस कॉर्ड के आसपास चल रहा है, यहाँ पे इस कॉर्ड्स के आसपास चल रहा है। प्लस आपको देख के पता भी चलना चाहिए कि यहाँ पे अचानक देख के, सडनली देख के, ठीक है, मान लीजिए अचानक आपसे पूछे यहाँ पे कौन सा कॉर्ड चल रहा है, जी माइनर, यहाँ पे कौन सा कॉर्ड चल रहा है, बी फ्लैट।
राइट। ये लेफ्ट हैंड में करने से आपकी आधी से ज़्यादा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आपका जैसे ही आपको लगा आप भूले, तो एक तो आप मैप फॉलो कर रहे हो, आपको पता मैं यहाँ पे हूँ, फिर आपने लेफ्ट हैंड को इतने अच्छे से प्रिपेयर किया हुआ है कि आपको पता है कि यहाँ पे कौन सा कॉर्ड है, देखा अच्छा ई फ्लैट कॉर्ड है, ठीक है, शुरू हो गए वहाँ से। तो हर एक बार में आप खुद अपना टेस्ट करेंगे। ये चीज़ खास तौर पे एडवांस स्टूडेंट्स को बहुत काम आएगी, जो ग्रेड 4, 5, 6, 7, 8 अबव बजाते हैं, उनके लिए बहुत काम की चीज़ है। तीसरा पॉइंट है कि do not depend on the book totally, कि आपको खाली रीडिंग पे डिपेंड, ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि खाली रीडिंग पे नहीं कि ऐसे करके बस read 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 कर रहे हैं, मेमोरी से भी बजाना है। Also do not depend on the memory at all. ना तो आपको पूर्णतः रीडिंग पे डिपेंड होना है, ना तो आपको पूर्णतः मेमोरी पे डिपेंड होना है।
पानी लोगे?
आपको एक बैलेंस बना के चलना है। थोड़ा रीड करो, थोड़ा दिमाग से बजाओ, थोड़ा रीड करो, थोड़ा याददाश्त से बजाओ। दोनों का कॉम्बिनेशन करके आप चलोगे, आपको दो सहारे मिल जाएंगे, एक सहारे से ज़्यादा दो सहारे मिल जाएंगे आपको।
नहीं तो बात अब मेरे यहाँ पे बैल्कनी में पानी।
प्लस आपको ये खास तौर पे जो बेसिक स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कि जो भी बेसिक कॉर्ड्स हैं, जैसे सारे मेजर कॉर्ड्स, सारे माइनर कॉर्ड्स और सेवन्थ कॉर्ड्स भी, वो आपको वैसे ही याद होने चाहिए। क्योंकि कभी-कभी देखा गया अचानक से अगर स्टूडेंट को पूछो कि बी फ्लैट सेवन्थ कॉर्ड क्या होता है, तो पहले ढूंढते हैं बी फ्लैट, फिर ऐसे करके कुछ, ये बी फ्लैट सेवन्थ हो गया। ऐसे नहीं, आप अपना, आपको खुद टेस्ट करिए कि आपको सारे कॉर्ड अच्छे से पता है। अचानक से आपसे पूछे भाई डी शार्प माइनर क्या है, तो ये डी शार्प माइनर, ये बेसिक कॉर्ड्स हैं, ये तो ए बी सी डी है, ये तो आपको पता होना ही चाहिए। प्लस स्टाफ नोटेशन पे ये कैसे लिखे होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, बेसिक कॉर्ड्स। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो ब्लैक आउट की समस्या से बाहर निकलने में आपको काम आएंगे। सबसे मेजर पॉइंट जो है वो ये है कि आपको थोड़ा रीड करना है और थोड़ा याददाश्त से बजाना है, ठीक है। ये गलतफहमी आप बड़े से बड़े, अ, piano प्लेयर्स को सुन लीजिए, अ, आप देखेंगे कि वो शीट रख के, भले ही वो मेमोरी से बजा रहे हैं, लेकिन वो शीट रख के उसको फॉलो कर रहे हैं एज अ मैप, ठीक है। उसके बाद जो मैंने आपको 3-4 पॉइंट्स और बताए कि आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है, प्रिपेयर करते टाइम थोड़ा कॉर्ड्स को देखना है लेफ्ट हैंड के, कि यहाँ पे कौन सा कॉर्ड है, यहाँ पे कौन सा कॉर्ड है, आप चाहें तो लिख भी सकते हैं उसमें, ठीक है। तो आई होप इससे समस्या का समाधान आपको मिलेगा। Thank you very much.